अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Science की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का welcome है। सभी बच्चे अपनी Science की बुक्स एंड कॉपीज़ ओपन कर लीजिए। आज हम Science में चैप्टर नंबर 17 के Question Answers करेंगे और Bookwork भी देखेंगे कि Bookwork में क्या है। तो, तो कॉपी में आज की डेट मेंशन कर लीजिए, चैप्टर नंबर 17 मेंशन कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, explain how animals dwelling in the forest help it grow and regenerate. आपको एक्सप्लेन करना है, ये बताना है कि जो जानवर फॉरेस्ट में रहते हैं यानी जंगल में रहते हैं तो वो फॉरेस्ट की किस तरीके से हेल्प करते हैं ग्रो करने में और रीजनरेट करने में। तो इसका आंसर है animals dwelling in the forest help it grow and regenerate in the following ways. कई सारे तरीके से जो एनिमल्स होते हैं वो मदद करते हैं फॉरेस्ट को ग्रो करने में और रीजनरेट करने में। फर्स्ट है waste of animals and their dead bodies when decomposed into the soil act as manure. तो जो एनिमल वेस्ट होता है, जो उनका बॉडी वेस्ट होता है वो, और जो उनकी डेड बॉडीज़ होती हैं एनिमल्स की, वो जब वो डिकम्पोज हो जाती हैं और सोइल में मिक्स हो जाती हैं तो सोइल के लिए क्या, क्या काम करती हैं? मैन्योर का काम करती हैं, यानी मिट्टी में खाद का काम करती हैं। तो सेकंड है animals help in dispersing the seeds of the plants. जो एनिमल्स होते हैं वो सीड डिस्पर्सिंग में भी, जो सीड डिस्पर्सल होता है ना उसमें भी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट है third, micro organisms convert dead plants and leaves into humus which is rich in nutrients and beneficial for plants. तो जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं यानी जो छोटे-छोटे जीव होते हैं वो क्या करते हैं, जो डेड प्लांट्स होते हैं या लीव्स होती हैं उनको, उनको ह्यूमस में कन्वर्ट करते हैं। और ह्यूमस के अंदर, ह्यूमस जो होता है वो रिच इन न्यूट्रिएंट्स होता है, यानी कि ह्यूमस के अंदर इतना ज़्यादा न्यूट्रिएंट होता है कि जब वो सॉइल को मिलता है तो सॉइल और ज़्यादा अच्छी हो जाती है, यानी और ज़्यादा उपजाऊ हो जाती है। एंड बेनिफिशियल फॉर प्लांट्स, और ये जो ह्यूमस होता है ये प्लांट्स के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है, बेनिफिशियल होता है। अब है next question number 2, explain how forests prevent floods. आपको एक्सप्लेन करना है कि कैसे जो जंगल हैं वो बाढ़ को रोकते हैं, किस तरीके से वो प्रिवेंट करते हैं फ्लड्स को। तो आंसर नंबर 2 है forest are natural absorber of rain water. जो फॉरेस्ट होते हैं यानी जो जंगल होते हैं वो नेचुरल एब्जॉर्ब, अ, नेचुरल एब्जॉर्बर होते हैं रेन वाटर के। जो भी बरसात का पानी होता है वो उसको क्या कर लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। They allow rain water to seep through, और ये क्या करते हैं, जो रेन वाटर होता है उसको ज़मीन के अंदर जाने में हेल्प करते हैं। The trees present in the forest prevent the rain from directly hitting the ground. अब जो पेड़ फॉरेस्ट में जो प्रेजेंट होते हैं वो क्या करते हैं, अब पेड़ इतने बड़े बड़े घने घने होते हैं तो वो डायरेक्ट हीटिंग से भी प्रिवेंट करते हैं फॉरेस्ट को, या जो ग्राउंड है जहाँ पर वो ट्रीज होते हैं उसको। Rain water hits the ground slowly in forest. अब जो रेन वाटर है वो धीरे धीरे जंगल में पहुँचता है, सारे में फैलता है। Hence trees in the forest slow down the movement of running water and thus help in preventing flood. अब इसी तरीके से जो ट्रीज होते हैं, जो पेड़ होते हैं जंगलों में, वो पानी का जो प्रेशर होता है ना उसको कम कर देते हैं, क्योंकि ज़्यादातर वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं और कुछ की हेल्प करते हैं सीपिंग के लिए, यानी कि ग्राउंड में जाने के लिए। तो इसी तरीके से जो फॉरेस्ट होते हैं वो फ्लड को क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं, यानी कि बाढ़ को रोकते हैं। नेक्स्ट है question number three, what are decomposers. Decomposers क्या होते हैं? Name any two of them, आपको दो के नाम बताने हैं। What do they do in the forest, और ये फॉरेस्ट में क्या करते हैं, यानी ये जंगलों में क्या करते हैं डिकम्पोजर्स। तो आंसर है decomposers the micro organisms which convert the dead plants and animals to humus are known as decomposers. तो ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो डेड प्लांट्स को और एनिमल्स को कन्वर्ट करते हैं ह्यूमस में, तो उन्हें क्या कहते हैं, डिकम्पोजर्स कहते हैं। एग्जाम्पल है इनके टाइनी इंसेक्ट्स, छोटी छोटी जो इंसेक्ट्स होती हैं वो, एंट्स एंड बीटल्स, यानी जो चींटियाँ होती हैं, जो बीटल्स होती हैं, ये सब क्या हैं, ये सब डिकम्पोजर्स हैं। नेक्स्ट है decomposers feed upon the dead organisms and convert them into humus which provides nutrients to plants. अब ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो भी डेड ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जैसे कि जो पत्ते पेड़ों पर से टूट कर नीचे गिर जाते हैं वो, या जो जानवर मरे हुए होते हैं उनके ऊपर, तो उनके ऊपर ये बैठते हैं, उन्हें खाते हैं, उन्हें कन्वर्ट करते हैं ह्यूमस में। और ह्यूमस सॉइल्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि इससे मिट्टी बहुत ज़्यादा उपजाऊ हो जाती है और मिट्टी को बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं जो कि प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और जिससे प्लांट अच्छे से ग्रो करते हैं। अब है next question number four, explain the role of forest in maintaining the balance between oxygen and carbon dioxide in the atmosphere. आपको एक्सप्लेन करना है जंगल के रोल को कि किस तरीके से जो फॉरेस्ट होता है वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को जो हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है उसको बैलेंस करता है। तो इसका आंसर है forest are called the green lungs. Forest को ग्रीन लंग्स भी कहा जाता है। This is because plants in forest release oxygen through the process of photosynthesis. और ऐसा किस लिए, ऐसा क्यों कहा जाता है? ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो प्लांट्स हैं जंगलों में प्रेजेंट, वो क्या करते हैं, वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू ऑक्सीजन को एटमॉस्फेयर में रिलीज करते हैं। फोटोसिंथेसिस क्या है? प्लांट्स, प्लांट जिस प्रोसेस के ज़रिए से अपना खाना बनाते हैं उसे फोटोसिंथेसिस कहते हैं। और वो इस प्रोसेस में क्या करते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं एटमॉस्फेयर में, यानी ऑक्सीजन छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को इनटेक करते हैं, यानी खाना बनाने के लिए उनको कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है और ऑक्सीजन को वो एटमॉस्फेयर में छोड़ देते हैं। और जब वो एटमॉस्फेयर में उसे रिलीज़ करते हैं तो help in providing oxygen to animals for respiration. तो उस, तो उससे एनिमल्स भी रेस्पायर करते हैं और हम, हम ह्यूमन बींग्स भी रेस्पायर करते हैं, यानी कि सांस लेते हैं। Plant consume carbon dioxide released by the animals. और जो प्लांट्स होते हैं जो एनिमल्स द्वारा या ह्यूमन बींग्स द्वारा जो कार्बन डाइऑक्साइड, यानी जो हम लोग, जो हम और एनिमल्स जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करते हैं, प्लांट उनको क्या करते हैं, इनटेक कर लेते हैं, उनको कंज्यूम कर लेते हैं। In this way plant help in maintaining the balance between oxygen and carbon dioxide in the atmosphere. और बिल्कुल इसी तरीके से जो प्लांट्स हैं वो क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को बैलेंस रखते हैं। और इसीलिए बार बार आपको बताया जाता है, सिखाया जाता है कि जो प्लांट्स हैं वो सबको लगाने चाहिए, अपने घर में भी रखने चाहिए पौधे। ये देखिए, ये साइकिल है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के बैलेंस की। देखिए ये जो प्लांट्स हैं ये क्या करते हैं, ये ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं और वही ऑक्सीजन एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स क्या कर लेते हैं, कंज्यूम कर लेते हैं। और फिर जब एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स ऑक्सीजन को कंज्यूम करते हैं तो वो कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ करते हैं। वही कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट यूज़ करते हैं फॉर फोटोसिंथेसिस, जिससे वो अपना खाना बनाते हैं। नेक्स्ट है question number five, explain why there is no waste in a forest. आपको एक्सप्लेन करना है कि ऐसा क्यों कहा जाता है कि जंगल में कोई वेस्ट नहीं है, यानी जंगल में कोई भी वेस्ट नहीं है, कुछ भी चीज़ वेस्ट नहीं है, हर चीज़ यूज़फुल है जंगल की। तो इसका आंसर है there is no waste in forest because the micro organisms present in the soil convert all the body waste generated by the animals and the dead bodies of plants and animals into humus. क्योंकि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं फॉरेस्ट के अंदर, वो क्या करते हैं, जो भी बॉडी वेस्ट होता है एनिमल्स का, और या जो जो भी डेड एनिमल्स होते हैं या प्लांट्स होते हैं, डेड प्लांट्स वगैरह, वो उनको क्या करते हैं, वो उनको कन्वर्ट कर देते हैं ह्यूमस में, which is used by plants, और जिन्हें प्लांट्स यूज़ करते हैं। उसके अलावा तो आपको पता ही है कि जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं या जो प्लांट्स होते हैं हर तरीके से वो हमारे लिए कितने बेनिफिशियल हैं। हमें प्लांट से फूड मिलते हैं, फूड मिलता है, वेजिटेबल्स, पल्सेस और गम भी मिलता है, हमें वुड भी मिलती है प्लांट से, सबसे मेन चीज़ ऑक्सीजन मिलती है प्लांट से। तो इसीलिए प्लांट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाने चाहिए। अब है next question, question number six, list five products we get from forest. आपको फाइव प्रोडक्ट्स लिखने हैं जो हमें फॉरेस्ट से मिलते हैं, यानी जंगल से मिलते हैं। तो आंसर है इसका हनी, हनी मिलती, हनी मिलता है यानी शहद, वैक्स, गम, ये गम है, इसे गम कर लीजिएगा। नेक्स्ट है फोर्थ हर्ब्स, जड़ी बूटियां जिन्हें कहते हैं, और फिफ्थ है वुड, लकड़ियाँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, इसे बुक में करेंगे। ए पार्ट है the insects, butterflies, honey bees and birds help flowering plants in dash. यानी जो इंसेक्ट्स होती हैं, बटरफ्लाइज होती हैं, हनी बीज होती हैं या बर्ड्स होते हैं, वो फ्लावरिंग प्लांट्स में किस चीज़ के लिए हेल्प करते हैं? पॉलिनेशन के लिए हेल्प करते हैं। इससे पॉलिनेशन होता है, है ना, पॉलिनेशन। उसके बाद है next B part, a forest is a purifier of dash and dash. तो जो जंगल होते हैं वो प्योरीफायर होते हैं किसके? एयर के, यानी हवा, हवा को प्योरीफाई करते हैं। तो वो हवा को प्यूरिफाई करते हैं और वाटर, पानी को भी प्यूरिफाई करते हैं। एयर और वाटर दोनों को प्यूरिफाई करते हैं। नेक्स्ट है C, herbs form the dash layer in the forest. जो हर्ब्स होती हैं यानी जो जड़ी बूटियां होती हैं वो कौन सी लेयर होती है फॉरेस्ट की? लोवेस्ट लेयर होती है, सबसे छोटी लेयर, लोवेस्ट लिख लीजिए। नेक्स्ट है D part, D part the decaying leaves and animal droppings in a forest enrich the dash. तो जो सड़ी गली पत्तियां होती हैं एनिमल्स के खाने से जो गिर जाती हैं या झड़ जाती हैं, तो वो फॉरेस्ट को किस तरीके से वो फॉरेस्ट में किसे एनरिच करती हैं? सॉइल को, क्योंकि वो सॉइल को, क्योंकि जब वो सॉइल में मिक्स हो जाती हैं तो वो एज अ मैन्योर काम करती हैं, यानी खाद की तरह मिट्टी में काम करती हैं, जिससे जो सॉइल होती है वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ हो जाती है। अब है next question, question number eight, why should we worry about the conditions and issues related to forest far from us.
तो हमें क्यों चिंता करनी चाहिए इस बारे में, यानी जो फॉरेस्ट से रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं तो हमें उनके लिए क्यों चिंतित होना चाहिए। आपने देखा होगा कि जो, जो भी पेड़ पौधे हैं अगर रोडों पर भी हैं तो उन्हें भी काट दिया जाता है, जो पूरे पूरे जंगल हैं उनको ख़त्म कर, अ, किया जा रहा है और वहाँ पर बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज़ लगाई जा रही हैं। तो जंगल, जंगलों की कटाई को डिफॉरेस्टेशन भी कहते हैं। तो डिफॉरेस्टेशन से क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं आपको ये बताना है। तो ये हमारे लिए चिंता का सबब है, क्यों? तो इसका आंसर है forest play an important role for the sustenance of life on earth. तो जो फॉरेस्ट होते हैं यानी जो जंगल होते हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं अर्थ पर जो भी लाइफ है, चाहे वो एनिमल्स की हो, बर्ड्स की हो, ह्यूमन बींग्स की हो, सबके लिए। The following points illustrate the importance of forest for us. अब ये नीचे कुछ पॉइंट्स हैं जो हमें ये बताएंगे कि फॉरेस्ट हमारे लिए कितने ज़्यादा ज़रूरी हैं, जंगल। तो फर्स्ट है forest help in maintaining the ratio of oxygen and carbon dioxide in air. सबसे बड़ी जो वजह है वो तो ये है कि फॉरेस्ट जो होते हैं वो मेंटेन करते हैं ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की रेशियो को हमारे एटमॉस्फेयर में, जिससे एक इक्वल बैलेंस बना रहता है और ऑक्सीजन की कमी नहीं होती हमें। अगर हम सारे पेड़ों को काट देंगे तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। नेक्स्ट है second, forest provide habitat to a wide variety of plants and animals. अब जो जंगल होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं हैबिटेट जानवरों के लिए और पेड़ पौधों के लिए। एक तरीके से जो जंगल होते हैं वो क्या होता है, उनका घर होता है जानवरों का और पेड़ पौधों का, है ना। तो अगर हम जंगलों की कटाई कर देंगे या जंगलों को काट देंगे, बिल्कुल ख़त्म कर देंगे, तो जो, जो भी जानवर हैं वो सारे सड़कों पर आ जाएंगे और हमारे घरों में और गलियों में आसपास घूमते हुए हमें दिखाई देंगे। और जब उन्हें प्रॉपर हैबिटेट नहीं मिलेगा तो वो क्या हो जाएंगे, वो सब गायब होने शुरू हो जाएंगे, यानी उनकी जो स्पीशीज़ है वो धीरे-धीरे घटनी शुरू हो जाएंगी, वो हमारे एनवायरनमेंट से ही ख़त्म हो जाएंगे। थर्ड है forest provide firewood, medicine, fruits, rubber, gum, honey, wax etcetera and many other products. अब देखिए फॉरेस्ट से हमें क्या-क्या मिलता है, हमें वुड्स मिलती हैं, लकड़ियाँ, मेडिसिन, दवाइयाँ बनती हैं, जो भी उसमें हर्ब्स होती हैं, जो जड़ी बूटियाँ होती हैं उनसे फ्रूट्स मिलते हैं, वेजिटेबल्स मिलते हैं, रबर, गम भी, हनी भी मिलती है, हनी भी मिलता है हमें, वैक्स और भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें फॉरेस्ट से मिलती हैं। हम हम काउंट नहीं कर सकते कि फॉरेस्ट से कितना ज़्यादा फ़ायदा है। नेक्स्ट है fourth, forest reduce the speed of flowing water and help in controlling floods. अब जो फॉरेस्ट होते हैं ना वो बाढ़ आने से भी, बाढ़ को भी आने से रोकते हैं, क्योंकि वो वाटर की स्पीड को कम कर देते हैं। जो सॉइल होती है वो वाटर को एब्जॉर्ब कर लेती है और प्लांट्स तक पहुंचा देती है। तो सॉरी, जो सॉइल होती है वो पानी को एब्जॉर्ब करती है, तो जो रूट्स होती है ना वो पूरे प्लांट्स तक पानी को पहुंचा देती हैं। तो इस तरीके से पानी जो है वो यूज़ हो जाता है और, और वाटर सीपिंग में भी हेल्प करती है, यानी कि जो, जो पानी होता है वो स्पीड में ज़मीन के नीचे चला जाता है। नेक्स्ट है question number nine, explain why there is a need of variety of animals and plants in a forest. Explain करना है आपको कि क्यों बहुत ज़्यादा वैरायटी एनिमल्स और प्लांट्स की वैरायटी की ज़रूरत है फॉरेस्ट, फॉरेस्ट में, यानी जंगलों में। तो आंसर नंबर नाइन है, by harbouring greater variety of plants the forest provides greater opportunities for food and habitat for the herbivores. तो, तो जो फॉरेस्ट होते हैं वो ट्रीज़ को, प्लांट्स को शेल्टर प्रोवाइड करते हैं और, और इसी वजह से जो एनिमल्स होते हैं, जैसे कि जो हार्बीवोर्स एनिमल्स होते हैं, घास खाने वाले जानवर, तो उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है कि वो वहाँ पर आसानी से रह सकते हैं, उनको, उनको खाने की वहाँ पर कमी नहीं होती है जंगल में। Larger number of herbivores means increased availability of food for a variety of carnivores. और जब हार्बीवोर्स ज़्यादा होंगे, यानी घास खाने वाले जानवर ज़्यादा होंगे, तो वो तो फिर कार्निवोर्स और ओमनीवोर्स एनिमल्स के का भी फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि उन्हें छोटे जानवर मिल जाएंगे शिकार के लिए। The wide variety of animals help the forest to regenerate and grow. यानी ये पूरी एक तरीके से पूरी चेन बनी हुई है हमारे एनवायरनमेंट में। और मैंने आपको पीछे क्वेश्चन नंबर वन में भी ये बताया था कि किस तरीके से जो एनिमल्स हैं वो फॉरेस्ट को रीजनरेट और ग्रो करने में हेल्प करते हैं, क्योंकि जो उनका बॉडी वेस्ट होता है या जो डेड, जो डेड प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं वो सॉइल के लिए एज अ मैन्योर काम करते हैं, यानी खाद के रूप में काम करते हैं, जिससे जो सॉइल होती है वो ज़्यादा फर्टाइल हो जाती है। तो ये पूरा बैलेंस बना हुआ है, हमें इसको ध्यान में रखना चाहिए हमेशा कि हमारे एटमॉस्फेयर में ये पूरा बैलेंस है, तो इसलिए हमें बिल्कुल भी प्लांट्स को जो है वो कट नहीं करना चाहिए। जो ट्रीज़ वगैरह हैं हमारे आसपास या जो फॉरेस्ट है उनको ख़त्म नहीं करना चाहिए, नहीं तो हमारे लिए भी मुश्किल हो जाएगी और जो फॉरेस्ट लाइफ है उसके अंदर भी कितने ज़्यादा जीव जंतु हैं, जानवर हैं, पेड़ पौधे हैं, वो सब तो वो सब और हम सब सब खतरे में पड़ जाएँगे। अब नेक्स्ट है question number ten. In figure 17.15 the artist has forgotten to put the labels and directions on the arrows. Mark the direction on the arrows and label the diagram using the following labels. यहाँ ये जो पूरा डायग्राम दिया गया है 17.15 का, ये यहाँ पर तो जिन्होंने ये डायग्राम बनाया है तो वो इसकी लेबलिंग भूल गए हैं, तो आपको इसकी लेबलिंग करनी है। और क्लाउड्स, तो जहाँ पर क्लाउड्स हैं वहाँ पर आपको क्लाउड्स लिखना है। रेन, जहाँ पर बारिश हो रही है वहाँ पर आपको रेन लिखना है। एटमॉस्फेयर, जो एटमॉस्फेयर है वहाँ पर आप एटमॉस्फेयर लिखेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड जहाँ है वहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये पूरी लेबलिंग आपको करनी है। देखिए पूरा इस तरीके से, ये है क्लाउड्स, ये है एटमॉस्फेयर, ये रेन, यहाँ पर बारिश हो रही है। प्लांट्स के पास क्या है, यहाँ पर ऑक्सीजन, ये प्लांट्स है, ये एनिमल्स हैं, ये सॉइल है, ये रूट्स हैं, और यहाँ पर है नीचे पूरी वाटर टेबल। तो इस तरीके से आपको ये डायग्राम बनाना है और इसकी लेबलिंग करनी है अच्छे से। अब है next question, question number 11, which of the following is not a forest product. नीचे चार आपको ऑप्शंस दिए गए हैं और आपसे पूछा गया है कि इसमें से कौन सा फॉरेस्ट प्रोडक्ट नहीं है, यानी जो हमें जंगल से नहीं मिलता। गम, गम तो मिलता है जंगल से, प्लाईवुड, वुड भी मिलती है, सीलिंग वैक्स, वैक्स भी मिलती है, केरोसिन, केरोसिन नहीं मिलता हमें, तो इसलिए केरोसिन पर टिक लगा दीजिए, ये हमें पेट्रोलियम से मिलता है, ठीक है, पेट्रोल जो पेट्रोलियम होती है ना उससे मिलता है। ट्वेल्थ है, which of the following statement is not correct. नीचे फोर स्टेटमेंट दी गई है और आपसे पूछा गया है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो फर्स्ट है forest protect the soil from erosion. जो जंगल होते हैं वो सॉइल इरोजन, सॉइल इरोजन से प्रोटेक्ट करते हैं, यानी कि मिट्टी को बंजर होने से बचाते हैं। तो क्या ये ठीक है? ये वाला सही है ऑप्शन, हमें गलत वाले पर टिक लगाना है। नेक्स्ट है second, plants and animals in the forest are not dependent on one another. Second में कहा गया है कि जो प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं फॉरेस्ट के अंदर यानी जंगलों में, वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होते। तो ये वाला ऑप्शन गलत है, वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं क्योंकि प्लांट्स को सीड डिस्पर्सल के लिए एनिमल्स की ज़रूरत होती है, बर्ड्स की ज़रूरत होती है, और एनिमल्स को फूड, अ, मतलब जो एनिमल्स होते हैं, जो हार्बीवोर्स एनिमल्स होते हैं, उनको प्लांट्स चाहिए होते हैं खाने के लिए, तो इसलिए वो आपस में एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। थर्ड है forest influence the climate and water cycle. जो फॉरेस्ट है क्या वो इन्फ्लुएंस करता है क्लाइमेट को, वाटर साइकिल को? तो हाँ करते हैं। नेक्स्ट है fourth, soil helps forest to grow and regenerate. तो जो सॉइल होती है मिट्टी, क्या वो जंगलों को हेल्प करती है ग्रो करने में और रीजनरेट करने में? तो येस, अगर मिट्टी उपजाऊ होगी तो तभी तो वहाँ पर जो पेड़ पौधे हैं वो अच्छे से सर्वाइव कर सकेंगे। तो इसलिए सॉइल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। तो हम सेकंड वाले पार्ट पर टिक लगाएंगे, क्योंकि जो प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं फॉरेस्ट में, तो इसलिए ये वाला जो ऑप्शन है वो गलत है। तो उम्मीद है आपको समझ आया होगा। ये सारे क्वेश्चन आंसर्स आपको कॉपी में करने हैं, बहुत ही अच्छी हैंड राइटिंग में। जो डायग्राम है वो आपको प्लेन वाले पेज पर बनाना है अच्छे से। और उम्मीद है आपको प्लांट्स की इंपॉर्टेंस समझ आई होगी इस चैप्टर से। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाने चाहिए और हम अपने एनवायरनमेंट को क्लीन और ग्रीन रखना है, ये हमेशा याद रखना है, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।